हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग। उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए private form दो हज़ार बाईस आ गए हैं। ऐसे फॉर्म भरे, जल्दी से आपको फॉर्म भर देना है, वरना वेबसाइट स्लो हो जाते हैं, वेबसाइट काफ़ी ज़्यादा बिजी हो जाते हैं। तो अभी अभी private form का लिंक जो है एक्टिवेट कर दिया है सी एस जे एम ने। C S J M U ने, Kanpur University ने प्राइवेट छात्रों का जो फॉर्म है उसे एक्टिवेट कर दिया है। अब आप private form अगर दो हज़ार बाईस में आप भरना चाहते हैं, प्राइवेट कोई भी कोर्स करना चाहते हैं तो फाइनली Kanpur University से कर सकते हैं। काफ़ी सारे बच्चों का बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार था, तो उनका इंतज़ार यहाँ पर ख़त्म हो चुका है। अभी आपको मैं चल के दिखाऊंगा कि आपको फॉर्म को कैसे भरना है step by step. तो यहाँ पर सीधा हम चलते हैं Kanpur University की वेबसाइट पर आ जाते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने गूगल पर अपने आप गूगल को ओपन कर लेना है, क्रोम ब्राउज़र या आपका जो भी होगा आपको गूगल पर ओपन करना। उसके बाद यहाँ पर आपको Kanpur University को सर्च कर लेना है C S J M U dot A C dot in. तो आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो ये Kanpur University की ऑफिशियल वेबसाइट है, लेकिन ध्यान रहे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फर्जी भी वेबसाइट हैं, तो आपको उनसे बच के रहना है। वहाँ पर आपको फ़ीस सबमिट नहीं करना है। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको अच्छे से यहाँ पर देख लेना है। यहाँ पर आने के बाद बच्चों आपको यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर आपको मैं step by step बताऊंगा। यहाँ पर जैसे ही आप आएंगे तो यहाँ पर बगल में आपको मिल जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको थ्री लाइन मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पर मैंने ये गोला किया हुआ आप ऊपर देख सकते हैं। तो आपको करना क्या है, इस थ्री लाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे बच्चों आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा स्टूडेंट सर्विसेज। तो आपको इस स्टूडेंट सर्विसेज के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ, आगे का दूसरा पेज यहाँ पर ओपन होगा। तो कुछ इस प्रकार का नीचे आएंगे तो इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। देखिए यहीं से सारे लिंक एक्टिवेट हो रहे हैं। तो यहाँ पर एनुअल सबमिशन के ये सारा जो लिंक है इतना बड़ा, आपको इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, तो क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको फिर से वेट करना है। वेट करने के बाद ये आगे का स्टेप आ जाएगा। तो थोड़ा सा हम यहाँ पर वेट कर लेते हैं। यहाँ पर नेटवर्क की भी प्रॉब्लम हो सकती है, तो यहाँ पर थोड़ा सा हमको वेट करना है। वेट करने के बाद अगला का जो स्टेप है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर नेट स्लो है, तो देख सकते हैं बच्चों आपके सामने इस प्रकार का फॉर्म ओपन हो जाता है। तो आपको यहाँ पर सारा कुछ यहाँ पर दिया हुआ है। हाल ही में जो बैक पेपर के जो फॉर्म आए थे उनके भी यहाँ पर लिंक एक्टिवेट है। तो यहाँ पर मुझे बैक फॉर वो प्राइवेट फॉर्म डालना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं online application for private exam submission. तो आपको करना क्या है, इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपको ध्यान से देखना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ, ये रेड कलर में हो चुका है। उसके बाद ये फॉर्म आपके सामने डिटेल ओपन हो जाएंगी। इस डिटेल को भरेंगे तो आपके सामने फॉर्म ओपन हो जाएगा, उसमें कुछ जानकारी भरेंगे। उसके बाद फीस सबमिट करेंगे तो आपका जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना है एनुअल एग्जाम दो हज़ार बाईस तेईस, यहाँ पर तेईस करके आ रहा है क्योंकि दो हज़ार बाईस तो ख़त्म होने वाला है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया एनुअल एग्जाम दो हज़ार तेईस। उसके बाद यहाँ पर प्राइवेट सेलेक्ट करना है। प्राइवेट सेलेक्ट करने के बाद बच्चों आपको यहाँ पर कोर्स करना है कि आप प्राइवेट में कौन सा कोर्स करना चाहते हैं, जैसे कि बैचलर ऑफ आर्ट करना चाहते हैं या बैचलर ऑफ कॉमर्स या मास्टर ऑफ आर्ट, आप कौन सा कोर्स यहाँ पर करना चाहते हैं उस कोर्स को यहाँ पर फाइनली आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फाइनली यहाँ पर मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पर बैचलर ऑफ आर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। जैसे इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद बच्चों यहाँ पर जो ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर पार्ट आपको सेलेक्ट करना है कि आप कौन सा, यहाँ पर देखिए अभी थर्ड ईयर का यहाँ पर आया है प्राइवेट फॉर्म। उसके बाद यहाँ पर प्रीवियस एग्जाम को आप ये थर्ड ईयर को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पासिंग डालेंगे, कब पास हुए थे दो हज़ार, तो आप वो सारा कुछ यहाँ पर डालेंगे, रोल नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करना है तो आपका जो पेज है वो ओपन हो जाएगा। और फर्स्ट ईयर के जो नए फॉर्म है वो कब से आएंगे, फाइनली जो first year second year third year का ही अभी आया है तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है, उसका भी लिंक बहुत जल्द एक्टिवेट हो जाएगा। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत आती है तो मुझे प्रॉब्लम यह है कि मेरे पास किसी भी स्टूडेंट की कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, रोल नंबर नहीं है, तो यहाँ पर मैं एग्जैक्ट आपको फॉर्म ओपन करके नहीं दिखा सकता हूँ। इसलिए आप अपनी अपनी कुछ भी जानकारी अगर आप देंगे तभी यहाँ पर मैं फॉर्म को भर के यहाँ पर दिखा सकता हूँ। बाकी मैंने आपको बता दिया, काफ़ी ज़्यादा लंबा प्रोसेस नहीं है, बिल्कुल आसान है। आप फॉर्म को जो मैंने तरीका बताया इससे आसानी से भर सकते हैं। तो I hope कि आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।